Shri Narendra भाई मोदी जी के मन की बात का कार्यक्रम आज देश भर में लाखों लोगों ने सुना है। Himachal Pradesh के भी हर पोलिंग बूथ के ऊपर मन की बात का कार्यक्रम संपन्न हो रहा है। हमने नाहन की महर्षि वाल्मीकि बस्ती के बूथ नंबर चौवन पर यह कार्यक्रम सुना। जिस प्रकार से और माननीय मोदी जी लोगों के दिलों को छूते हैं वो बिल्कुल नायाब है। दो हज़ार तेईस का साल किस तरह से खिलाड़ियों की दृष्टि से अच्छा रहा, भारत ने कितने कितने ओलंपिक्स में, पारा ओलंपिक्स में मेडल जीते, किस तरह क्रिकेट के अंदर एक शानदार जीत दर्ज की, उसको भी मोदी जी ने देशवासियों को बधाई दिया है। मोदी जी ने देशवासियों को इस बात के लिए भी बधाई दी कि भारत पांचवी आर्थिक महाशक्ति बनकर के खड़ा हुआ। मोदी जी ने कहा कि जिस तरह से देश और आगे बढ़ रहा है, पिछला जो साल है वो इस दिशा में उपलब्धि भरा साल रहा। साथ ही आज हमारे लिए गौरव की बात है कि बाईस जनवरी को और भव्य राम मंदिर का निर्माण और भगवान राम जी की मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम संपन्न होगा। ये जो कल से शुरू होने वाला दो हज़ार चौबीस का वर्ष है, ये भारत के लिए एक सांस्कृतिक आज़ादी का वर्ष, ऐसा हम इसको कह सकते हैं आज। और उस दिशा के अंदर एक महत्वपूर्ण कार्य हुआ है। महर्षि वाल्मीकि जी के नाम पर अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट का उद्घाटन अयोध्या जी में करना बहुत बड़े गौरव की बात है। महर्षि वाल्मीकि जी को और स्मरण करते हुए देश के मुख्य पटल के ऊपर प्रस्तुत करना, ये मोदी जी की बड़ा भारी योगदान सांस्कृतिक भारत की दिशा में है। आज हम आदरणीय मोदी जी को बहुत बहुत शुभकामनाएं देते हैं।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इसी तरह के और भी अपडेट्स के लिए फॉलो करें हमारा Instagram page Himachal dot Kesari.